प्रदेश के चार बड़े शहरों में कोरोन आउट ओफ कंट्रोल प्रदेश में 24 घंटे में 4759 संक्रूत मिले जादा इंदौर में 1343 मरीज तो भोपाल में 988 मरीज संक्रूत 36 घंट के सीम भुपेश बगलने का बयार ने पंजी प्रते और किसानों से की जाएगी धान खरीदी मौसम सीज तो फोती ही खरीद केंदर में लगाई जाएगी जाएगी भोपाल में आवास मंत्री वुपेश सिम ने जारी के आदेश कहा रजा मुराद नहीं होंगे नगर निगम भोपाल के सुक्षता ब्रांड अम्बेजडर अम्बेजडर बनने के लिए जरूरी है कुछ बात है मंसौर रेड क्रॉस की जिला प्रवंदन समीती के हुए चुना और जंसेवा पैनल के सदस्यों की हुई जीत प्रितेश चावला तीसरी बार बने निर्विरोध अध्यक्ष रायपुर में स्वंसेवी संस्थाओं ने चलाय रोकोतों कभ्यान वीदा पीपल यूनिसेफ ने भी दिया हिस्सा मास्क लगाए समाजिक दूरी बनाए ठीका करन प्रक्षित करें नमस्कार खबर भारत देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रियंका चली बढ़ते हैं खबरों क्योर मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान प्रत्वीपूर के खिल्स्टोन और सिया खास पोंगां पहुंचे और किसानों से मुलाकात कर कहा उलव रश्टी से जो फसलें खराब हुई हैं चिंता ना करें किसान इसे दुप की घड़ी में हम उनके साथ हैं और किसानों को हर संभव आश्रा संदिया मुख्यमंत्री स्वहम खेतों में पहुंचे और अधिकारियों को निर्देश दिये जिन किसान भाईयों और बेहनों की सिंचित फसल में 50% से ज़्यादा नुकसान है उनको 30,000 रुपे की 30,000 रुपे परतिय हेक्टर की दर से राहत की रासी दी जाएगी और केवल राहत की रासी नहीं फसल भी मायोजना का अलग से लाव दिया जाएगा रिन्ड वसूली सिचित करके अलब काली रिन्ड को मध्धम काली रिन्ड में परिवर्तित कर दिया जाएगा व्याज की विवस्ता भी हम करेंगे फसल भी मायोजना का भी 25% नुकसान का भी मा कंपनी पहले देगी बाकी पूरे आकलन के बाद देगी फसल के अलावा अगर और नुकसान हुआ है मकानों में इन्सान की भगवान ना करें लेकिन जान भी चले गए तो चार लाक रुपे की रासी गाए भैस जैसे पालतू हमारे पसू की मृत्यू हुई है तो उसके लिए 30,000 रुपया अगर बच्रा बच्छिया की मृत्यू हुई है तो 10,000 रुपया बच्रा बच्री की मृत्यू हुई है तो भी 800 रुपया मुर्गा मुर्गी की और चूजे की भी विए तो जिस तरह का नुक्सान हुआ उसके अलग पैसा तो इस नुक्सान की भरपाई करके किसानों को पूरी रहत देंगे है श्राइब पाने के लगए पैसे प्वाण पानी के पिट रहते हुरन से पिट रहते हुआ खाड़ी चलिए आयते बार बाती हो गई जब हसल पिट गई हमारी सो इसके लिए घबड़ा के हमिते चलाते राम राम भबान भब्मान लेटिया वाले यासुना हुद्ध फोट तुब्य जी उपाई इत्यात्कारी गया है कलतरा है कौनी को पटवाई गया है तुगांपे गया समझा है उन्हें तक हुष्णपाद जी आज मुकमंत्री आए देवे का के गए तुम्हें का सुधासन्दे के गए पच्छा सजाय को गयते हम पाइसादा आज बच्छा की हुष्णपाद कलेक्टर नीरज कुमार सिंग और एसपी गुरकरन सिंग ने जिला सिकत सालाय पहुचकार कोविड वैक्सीन का प्रिकोशन डोज लगवाया है इस दौरान उन्होंने सभी पात्रे फ्रेंट लाइन वरकर्स और साथ वर्ष्टे अधिक के व्यक्तियों से अ अगर पालीका ने सेयुक्त रूप से पूरे बाज़ार में पैदल चल कर लोगों और दुकानदारों को मास्क लगानी की अपील की है साथी मरीज मिलने के बाद लोग भी भैभीत हो रहे हैं जिसके चलते सीम शिवराज ने भी सभी स्कूरों को 31 जनवरी तक बंद करने का देश दिया है वहीं कुछी विशेश अग्यों ने भी जनवरी के आखरी हफ़ते में कोरोना पीक कभी अनुमान लगाया है बता दें की रात को चालानी का रवाई भी की जा रही है कोरोना की तीसरी लहर का डर अब सताने लगा है मध्यप्रदेशन सरकार के सभी निजी और सरकारी स्कूलों को 31 जनवरी तक बंद करने का निनलिया गया है वही रतलाम जिले में बच्चों के शत प्रतिशत वैक्सिनेशन के लिए अभियान और तेज किया गया है कलेक्टर स्रीकुआर पुशोतम ने कहा कि यदि किसी स्कूल या संस्थान में 15-17 वर्ष के बच्चे बगार वैक्सिन के पाए जाते हैं तो संबंदित संस्थान के प्रमुक के ब्रुद एफाई आर के साथ महामारी अधिनियम के तहट कारवाई की जाएगी और साथ यह भी कहा कि संस्थानों के प्रमुकों सुनिश्चित करें कि उनके यहां के सभी बच्चे शक्त प्रतिशत वैक्सिनेटेड हो कि रतलाम में कोरोना का जो तीसरी लहर है उसके कारण काफी बड़ी संख्या में संक्रमित लोग मिल रहे हैं और यह संख्या आगामी दिनों में बढ़ेगी क्योंकि यह कंट्री वाइग संवना है आज पास के बड़े शहरों में बहुत बड़ी संख्या में लोग आ रहे है लॉक्डाउन अभी नहीं है क्योंकि आर्थी गतिवियां चलती रहनी चाहिए ऐसी इस्तिती में अगर किसी भी व्यक्ति को सर्दी, खासी, खरास, पुखार जो भी आता है तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने को आइसुलेट कर ले, वारंटाइन कर ले और फिट टेस्ट कर आए और पूरा परिवार भी कुछ दिनों के ले वारंटाइन हो जा, सुरक्षा का यही सबसे अच्छा तरीका है, जो बच्चों के वैक्सिनेशन है, वो काफी बड़ी संख्या में हो रहे हैं, लेकिन अभी भी पूरे जिले में 20,000 बच्चे ऐसे हैं, जिनका वैक्सिनेशन नहीं हुआ है, सभी अलवावतों से अपील है, कि अगर आपका बच्चा 15-18 वर्ष क के बीच में है और पात्र है, तो आगामी दो दिनों में, साटड़े और संड़े को, जरूर वैक्सिनेशन करा ले, आपके नजदीक में ही केंदर बने होंगे, जिस स्कूल में बच्चा पढ़ता होगा, वहां कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, लेकिन वैक्सिनेशन करना आनिवा उनके जो प्रवंदग है नीजी स्कूलों के, वो एक वैद आदेस को दंगन करेंगे और उनके खिलाफ कारवाई हो सकती है, वैक्सिनेशन के कारणी संद्रमन के बाद भी लोग बिमार ज्यादा नहीं पढ़ रहा है, बच्चों का वैक्सिनेशन इसलिए भी जरूर है, अगली खबर के और बढ़ते हैं, पितोरा ब्लॉक के ग्राम पत्थराला में धान पंड प्रवारी के लापरवाही का मामला सामने आया है, जहां खरीदी केंदर में बारिश के कारण अलग बग एक हजार धान की बुरी भी गई है, जिससे सरकार को लाग रोपे की छती वही इस पूरे मामले पर जिले के कोई बड़े अधिकारी सग्यान में नहीं ले रही हैं इस पूरे मामले को धान खरीदी और मौबजे के मुद्दे पर 36 गर्व के क्रश्य मंत्री ने कहा कि धान खरीदी की तारिख नहीं बढ़ाई जाएगी क्रश्य मंत्री चौबे ने कहा कि एक करोड़ पांच लाख मीट्रिक्टन धान खरीदी का लक्ष रखा गया था जिसमें से सतर लाख मीट्रिक्टन का लक्ष पूरा कर लिया गया है वही बारिश के वज़े से हुए धान के नुकसान को लेकर उन्होंने कहा कि सर्व किया जा रहा है मुख्य मंत्री के साथ सभी के बाद मौसम खुलने पर जिन्द का नुकसान हुआ है उन्हें उचित मुआप्चर दिया जाएगा एस भी उन्होंने बात बताई क्रासी मंत्री ने कोरोना को लेकर समिक्षब बैठा की भी बात कही। कर रहे हैं उसको नियंत्रित करने का प्रयास कर रहे हैं और जंज आगरुकता का कर रहे हैं मैं समस्ता हो कि करोना पर इतना किसी को भी पैनिक होने का सवाली नहीं रायपुन नगर निगम के वार्ट रमंग 56 में इसमार्ट आंगनवाडी का लोकरपन किया गया है इसके साथ यहां 78 लाक रोपे की विकासकारियों का भूमी पूजन किया गया इस मोची पर महापौर एजाज धेबर और विधायक सब्ते नारण शर्मा सही ते अन्य अतिती छेत्रवाशी मौजूद रहे हमारे जोन दस में बर्तन बैंक का उखाटन किया गया जिसमें मांगी महापौर शताय शर्मा जी और हमारे जोन की हमारे कमिशनर साफ प्रभाद जी ने स्वय के पूर अध्यक शकास शर्मा जी कोको पहाडी जी और सभी लोग मोजूद रहे उसके बाद आज मेरे वार्ड म हमारे जोन दस में बर्तन बैंक का उखाटन किया गया जिसमें मांगी महापौर शताय शर्मा जी और हमारे जोन की हमारे कमिशनर साफ प्रभाद जी ने स्वय के पूर अध्यक शकास शर्मा जी कोको पहाडी जी और सभी लोग मोजूद रहे उसके बाद आज मेरे वार्ड म में आंगन बाडी का लोकारपन हुआ है और साथी साथ 78 लाग रुपय का हमारे यहां रोड और नाली का भूमी पूजन हो रहे हमारे जोन दस में कॉंग्रेस की राश्री महासचे उप्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश में नारा दिया लड़की हूं लड़ सकती हूं जिसका अभ्यान उत्तर करेश के बाद मध्य प्रदेश में भी महिला कॉंग्रेस ने शुरू कर दिया है मकर संक्रान्थी की मौके पर अभ्यान क इश्रुवात की गई इस दोरान महिला कॉंग्रेस की प्रदेश अद्यक्ष अर्चना जैस्वाल और महिला कारकरताओं ने हनमान 40 का पाठी किया इस स्लोगन के साथ हमें हमारी राष्टी अदक्स नेटा डिसूजा जी ने निर्देशित किया है कि यूपी चौनाओं में मदबदेश से कितनी महला जाएंगी कौन सी महला किस शेतर में सबालेगी तो हमने 11 जले ऐसे चिनित करे हैं जो यूपी के बॉर्डर से लगते हैं इसमें हमारे रीवा संभाग भी आता है जहां पर सतना मैयर और उस तरह के जले आते हैं जवलपूर से जैसे कटनी जवलपूर मंदला डिंडोरी यहां की महला हैं जो हैं वो इलाबाद के तरफ वा जा सकती है वो अपने साब से काम करेंगी जो भी महला जाएगी और मुझे बहुत कुशी है कि मदबदेशी इस बार बहुत सारी महला हैं चाहती है कि प्रियंका गांधी जी जब इतनी महनत कर रही हैं तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते हैं कि पहने जाएंगी और रिजल्ट में थोड़ा आपको बत्ला-बंदा नजल्ट आएगा ताकि मदबदेश को भी फायदा मिल सके आगे जाएंगी देकि मदबदेश महला कॉंग्रेस ने संकरांती के अवसर पर पूरे मदबदेश के हर जिले में संकरांती मिलन समारो कि अपने कानून नहीं पता है उनको जागरू करने का काम मदबदेश महला कॉंग्रेस करेगी में आई हल्प यू के मादम से यदि किसी को कोई मदब करनी है तो हमारी जो महला है उनको पताएंगी यह आपके कानूनी अधिकार है यह सरकार की आपकी योजना है क्योंकि कि अपने महला को जागरू कर सकती है कि आप आपको पता होना ची कि आपके अधिकार है तब यह नारा जो है वो सारतक होगा कि लड़की हूं लड़ सकती हूं आज मैं हो सकता है मैं शक्षम हूं और मैं जागरू कूं अपने अधिकारों के लड़ा ही लड़ सकती हूं परन यो महिला मदद के अकानची है उसे आत्मरक्षा के गुणबी सिखाएगी और ये प्रकृया सतत चलने वाली है आज संक्रांती के अवसर पर चलके खतम होने वाली प्रकृया नहीं है अगली संक्रांती को फिर हम और आप मिलेंगे तब हम देखेंगे कि हमने कितने काटे बीन और कितनी महलाओं को शर्चक्ते करा हैं किनी जुने शर्चक्त हैं के कारण मवेशियों का दाना पानि संकट में है घ्रामणों का कहना है कि गोशाला में 45 हैं सही से देखरेकें उनकी नहीं हो पा रही है जिसके वज़र से मवेशी मर ही हैं लेकिन प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रही है लिहाजा ग्रामणों ने आव्यस्थाओं को लेकर प्रशासन से जल्द करवाई की मांग की है अंदर का द्रस है जहां पास देख वा रहे हैं गड़ों में देखिए गड़ों में मिलेगा यह चिपाया जा रहा है यह क्या किया जा रहा है पूरा सीन ले पूरा सीन ले इसका यहां बहुत ही गुरा द्रस है और भी को तो जल्दी प्रयास करें क्योंकि यह समूक इंतर गत पहुंचे हैं हम चुला की निवासी हैं यहां की खबर लेते हुए हम यहां देखें कि भुपाल में आवासमंत्री भुपेंद सिंग ने आदेश जारी कर कहा कि रज़ा मुराद नगर निगम भुपाल के सुक्ष्टा ब्रण्ड अमेस्डर नहीं होंगे उन्होंने कहा कि जो भुपाल के संस्क्रति से परिचित हो या जिनका साफ सफाई के शेतर में योगदान हो ऐसे व्यक्ति या संस्था को स्वक्ष्टा का ब्रण्ड मेस्डर बनाया जाएगा भारती रेड टॉस की जिला प्रमधन समीती के चुनाओ 13 जनवरी को संजय गांधी उद्ध्यान में हुए इसमें दो पैनलों जनसेवा और सद भावना पैनल के बीच मुकाबला हुआ वही इस चुनाओ में जनसेवा पैनल के सदस्यों को जीत मिली और चुनाओ के परणाम घोशित हो जाने के दूसरे दिन बाद जनसेवा पैनल के सदस्यों की बैठक में प्रिटेशत चावला निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए यह तीसरा मौका होगा जब चावला रेड क्रॉस जिला प्रमनहन समीती की कमान संभालेंगे मीडिया से चौर्चा में नवनियुक्त अध्यक्ष ने कहा कि ब्रधाश्रम और फीजियो थेरेपी सेंटर में जो कुछ खामिया होंगी उनने सुधारेंगे साथी ब्लड डोनेशन को लेकर एक सौफ्ट यर भी विक्सित कराएंगे कल इसके इलेक्षिन्स हुए और कली रात में मदगणना होकर रिजल्ट भी डिकलेर हो गए 21 लोगों की कमिटी बनी आज उस 21 लोगों की जो समयती थी उसकी मीटिंग हुई और मीटिंग में भी निर्विरोध तरीके से जो पाँच पद होते हैं उनका निर्वाचन संपन्न हो गया है अब इनकी ओथ होगी जो कलेक्टर महोदे जो अध्यक्ष होते हैं उनके प्रेजिंस में होगी इस जन सेवा पेनल को जनता ने पूर्ण समर्थन दिया और विश्वास व्यक्त किया पिछले दो कारकाल का निर्विरोथ आज चेर्मेन मेरे को चुना गया मैं निश्चिती भरोसा दिलाता हूं कि इस वो पिछले दो कारकाल में मैंने पीडित मानता की सेवा में अपना तन्मन दिया और उसमें कोशिश करी कि सब अच्छे से करूं आगे भी मेरे रेटकास के डारेक्टर्स ने मेरे उपर भरोसा दिया है तो मैं आगे इन भरोस वे खरा उतरने का प्रयास करूंगा मैं तन्यवा देता हूं कि मनसोर की जनता का कि मुझे कुनों यह अवसर प्रदान किया राजधानी राइपूर में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर रोको तोकव भ्यान चलाया है जिसको लेकर सोयम सेवी संस्थाओं के कारिकरताओं ने शहर के चौक चौराहों पर लोगों से सही से मास्थ लगाने समाजिक दूरी बनाने और तीका करण करवाने के लिए जा सेंका सेकेंड डोस में लिए नौ महीन हो चुका है अपना भुष्टर डोस में नहीं विका जा रहा है और 15-18 बच्चों का भी डेसिनेशन चिनो हो चुका है तो हम तब यही कोशिश कर जाएं है कि लोग जागरूप हो और अपनी जिम्मेदारी समझे ताकि अपना भारत अपना राज्य जो भी है हम सब प्रशित रह सकते हर दीन 11 बजे से 5 बजे तक सारे लोगों को मास्क लिए और आपके स्टेशन धूरी के लिए दूसरा सेनिटाइजर के लिए और जो अभी 60 प्लस वालों को जो बुस्टर लगना है उसकी भी जानकारी प्रतेक जगा जगा मोकि द्वारा ये यह जरी हैं θα रहे ह्म आपक हसी उप्ता कर देखी हुरं इसो-भी जशत करते हीि सिंगराओली जिले के चितरंगी विकास खंड़ के ग्राम पंचायत कोड़ सर में करदेश्वरी पालब कर दोबे मां बर्देश्वरी एंजियो समीती ने कैन बास क्रिकेट प्रतियोगता का अज़न कराया फाइनल मैच बर्दी और नगजक पोखरी डोल टीम के बीच खेला गया इसे मैच में भी जेता बर्दी टीम रही यहां पस्तित मुक्यती थी भाज़ पाकिसान मोर्चा के जिलाद्यक्ष विनोज चौबे ने खिलाडियों और वॉलन्टियरों को प्रुस्कर वित्रिक किये नगजर की टीम उप विजेता रही और बर्दी की टीम विजेता रही बर्दी रियासत का आज यहां के खिलाडियों ने नाम रोसन कर दिया है और बहुत ही अच्छा खेल खिलाडियों के द्वारा खेला गया एकदम नौजवान पूरे प्रतिभा से भरे हैं और इनका जो है मुझे कहा कि आपको आना है तो मैं अपना पूरा समय यहां पर देकर इनका हांसला फजाई किया मामला शोकनगर का है जहां पती और दो बेटी ने दो बेटियों और पत्नी को कडाती की ठंड में रेल्विस्टेशन पर छोड़कर वो भाग गया कारण था कि पत्नी ने बेटी की जगए दूसरी बार भी बेटी को जनी दिया था बता दे कि मामला महिला थाने तक उच गया है करती किससान इह करता हूं आपकर साधी केतने साल पहले हूए थी साधी पास साल पहले माइका का है आपला करण थे कि dare ने कि वहाद पर अठान करते थे जए ने दूसरी हुआ तैंग ग Fourrd कुछ ऐंब आप से पैसे देले कारिसान कंछत davon normal ख़वर भारत में ख़वरों का फिल्सला लगतार जारी है आप बने रही है हमारे साथ और देखते रहे हैं ख़वर भारत नमस्कार किожд 있나 ऊमस्कार का बाले यान क decía कि यह है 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 ह हमार्ग है आप अरण का जड़रों को स्पय का बना वातार क मने और देखते रहे हैं उन्हें है उता श Pot Tamam